कुवैत में इंडिया के जो लेबर वर्कर्स हैं, उनके लिए जो 29 सितंबर को कैंप लगाया गया था जारा के अंदर, जो लोगों की प्रॉब्लम्स थी, किसी को सैलरी नहीं मिली, किसी को कोई प्रॉब्लम थी, किसी को ओवर टाइम की प्रॉब्लम थी, किसी को बहुत टाइम हो गया था, लेकिन उनका काम वहाँ पे नहीं जम रहा था और कोई मुकदमा वगैरह था, प्रॉब्लम था तो इसलिए लोगों के लिए 29 सितंबर को कैंप लगाया था, जिसको लेकर कई सारे लोगों ने हिस्सा लिया, जिसमें कई लोगों ने पासपोर्ट रिन्यू करने का अप्लाई किया, कई लोगों ने पीसीसी और भी कुछ जो प्रॉब्लम थी, कई लोग डॉक्टर के पास भी आए थे फ्री में, क्योंकि डॉक्टर की सुविधा भी दी थी कि कोई भी आता है तो उसकी हेल्प के लिए डॉक्टर्स फ्री में, कोई फीस नहीं। कई सारे इंडियन लोगों ने फ़ायदा उठाया इस कैंप में आकर, जो भी कंप्लेंट्स वगैरह थी दर्ज कराई सैलरी को लेकर, बीस नंबर हो चाहे खादम हो चाहे किसी कंपनी वाले एकामा वाले हो, तो बहुत से लोगों ने फ़ायदा उठाया। कुवैत में काम करने वाले लेबर वर्कर्स बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन की लाइन में काम करते थे। आठ लोगों को पकड़ा गया। कई टाइम से लगातार वो क्या करते थे कि नई नई बिल्डिंगों में जो काम चल रहा है, कोई इलेक्ट्रिशियन का सामान है, कोई भी लाइट वगैरह कुछ भी महंगा सामान है, कुछ भी कलर का बकेट बाल्टी है, तो वो उठा उठा के जैसे जैसे करके उनके रूम में इकट्ठा कर रहे थे। तो काफ़ी टाइम से ऐसा चल रहा था। आठ लोगों को पकड़ लिया। अब इस मामले में किसी ने देखा, उसके बाद पुलिस बुलाई गई और उनको पकड़ के जब उनके रूम पर ले जाया गया तो रूम में इतना सामान मिला, लगभग कई हज़ारों दिनार का सामान पड़ा था। सभी चोरी करके उन्होंने रूम के अंदर रखा था, जो कि बेचने के लिए रखा था और बाद में काफ़ी सारा दिनार कमा रहे थे। तो इस मामले में आठ लोगों को पकड़ा गया। ये एशियन कंट्री के थे, यानी कि इंडिया, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका या फिर पाकिस्तान से थे, लेकिन किस कंट्री के थे ये नाम नहीं बताया गया। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि कुवैत की आने वाली खबरें मिस ना हो।